हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है upciss Prime YouTube channel पर। आज का हमारा टॉपिक है माउस, कि माउस क्या है और इसका उपयोग किस तरीके से किया जाता है। तो चलिए बिना देरी किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। माउस कंप्यूटर का एक इनपुट डिवाइस है। जिस तरीके से कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है, उसी तरीके से माउस भी कंप्यूटर का इनपुट डिवाइस है, क्योंकि कंप्यूटर मुख्य रूप से चार भागों से मिलकर बना होता है: माउस, सीपीयू, कीबोर्ड और मॉनिटर। ये कंप्यूटर के मुख्य चार भाग होते हैं। माउस मुख्य रूप से कंप्यूटर में पॉइंटर को मूव कराने के लिए किया जाता है, इसीलिए पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी माउस को जानते हैं। किसी भी फाइल फोल्डर को सेलेक्ट करने के लिए और उन्हें खोलने और बंद करने के लिए हम माउस का उपयोग करते हैं। माउस के द्वारा यूजर कंप्यूटर को सूचना देता है कि कंप्यूटर को क्या करना है। इसके द्वारा यूजर कंप्यूटर की स्क्रीन पर कहीं भी बहुत ही आसानी से पहुंच सकता है। तो आप लोग जान गए होंगे कि माउस क्या है। तो चलिए अब जानते हैं माउस का आविष्कार कब और किसने किया। माउस का आविष्कार डगलस सी इंजेलबर्ट ने 1968 में किया था। जब माउस का आविष्कार नहीं हुआ था तब माउस का कार्य कीबोर्ड के द्वारा किया जाता था। माउस का आविष्कार इसलिए किया गया क्योंकि कीबोर्ड में बहुत सारे की को याद करना पड़ता था। इसी समस्या के समाधान के लिए डगलस इंजेलबर्ट ने माउस का आविष्कार 1968 में किया। माउस का पूरा नाम manually operated utility for selecting equipment है। माउस में कितनी बटनें होती हैं? माउस में मुख्य रूप से दो बटनें होती हैं, लेकिन स्क्रॉल को मिला के तीन बटनें होती हैं, लेफ्ट, राइट और स्क्रॉल। लेफ्ट बटन को हम प्राइमरी बटन के नाम से भी जानते हैं और इसे हम लेफ्ट क्लिक भी कहते हैं। उसी तरीके से राइट बटन होती है, राइट बटन को हम सेकेंडरी बटन के नाम से जानते हैं और इसको हम राइट क्लिक के नाम से भी जानते हैं। तीसरी बटन जो होती है स्क्रॉल व्हील, ये हमारी किसी भी फाइल को ऊपर नीचे ले जाने के लिए स्क्रॉल व्हील का प्रयोग किया जाता है। ये हमारी तीसरी बटन होती है। फिर उसके बाद हमारा आते हैं पॉइंटर। माउस पॉइंटर क्या होता है? बहुत से लोग जो माउस का पॉइंटर होता है उसी को कर्सर कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कंप्यूटर स्क्रीन पर जो एरो के आकार का दिखाई देता है उसे हम माउस पॉइंटर कहते हैं। और माउस कर्सर किसी भी टेक्स्ट फाइल में जो ब्लिंक होता है उसे हम कर्सर कहते हैं। जब हम अगले वीडियो में देखेंगे कि माउस का उपयोग कैसे करते हैं प्रैक्टिकली, तब हम देखेंगे कि कर्सर और माउस पॉइंटर क्या होता है। तो चलिए आगे देखते हैं हम माउस के कार्य कौन-कौन से होते हैं। माउस में उपस्थित बटनों के आधार पर कंप्यूटर में कई तरीके के कार्य किए जाते हैं। जैसे लेफ्ट क्लिक से अलग कार्य होते हैं, डबल क्लिक से अलग कार्य होते हैं, राइट क्लिक से अलग कार्य होते हैं, ड्रैग एंड ड्रॉप से अलग कार्य होते हैं। उसी तरीके स्क्रॉलिंग से हमारे अलग कार्य होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं लेफ्ट क्लिक से कौन-कौन से कार्य होते हैं। लेफ्ट क्लिक माउस के लेफ्ट बटन में एक बार दबाकर छोड़ना।
माउस के लेफ्ट बटन में एक बार दबाकर छोड़ना लेफ्ट क्लिक कहलाता है। इसका प्रयोग किसी object, file, folder, image, icon, text आदि को सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है। जो माउस का हमारा लेफ्ट बटन होता है, अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट या फाइल या फोल्डर को सेलेक्ट करना होता है तो हम अपने माउस पॉइंटर की सहायता से उस file, folder, object, image, audio, video पर एक बार क्लिक करेंगे, हमारी वह फाइल सेलेक्ट हो जाती है। फिर उसके बाद डबल क्लिक का काम क्या होता है? डबल क्लिक का काम लेफ्ट बटन के द्वारा ही किया जाता है, पर जल्दी जल्दी दो बार क्लिक करना डबल क्लिक कहलाता है। किसी भी फाइल, फोल्डर, डॉक्यूमेंट आदि को ओपन करने के लिए हमें उस पर डबल क्लिक करना हो, होता है। टेक्स्ट फाइल में जैसे एम एस वर्ड, नोटपैड आदि में माउस के लेफ्ट बटन द्वारा किसी एक अक्षर पर एक बार क्लिक करने पर वह अक्षर और दो बार क्लिक करने पर एक शब्द और तीन बार क्लिक करने पर हमारा पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। अगर किसी भी फोल्डर को ओपन करना होता है हमें तो हम डेस्कटॉप पर बने जो भी हमारे फोल्डर ओपन करने होते हैं उस पर हम दो बार क्लिक करेंगे तब हमारा वह फोल्डर ओपन हो जाता है। अगर जैसे हम नोटपैड टेक्स्ट की किसी भी फाइल पे वर्क कर रहे हैं, अगर हम एक बार क्लिक करेंगे तो हमारा एक लेटर और दो बार क्लिक करेंगे तो हमारा एक शब्द और तीन बार क्लिक करेंगे तो हमारा पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। फिर उसके बाद माउस की राइट क्लिक आती है। माउस के राइट बटन के द्वारा किसी भी फाइल, फोल्डर की प्रॉपर्टी को एक्सेस किया जाता है, यानी कि माउस की राइट बटन के द्वारा हम किसी भी प्रॉपर्टी, किसी भी फाइल या फोल्डर की प्रॉपर्टी को देख सकते हैं, जिसमें कई सारे ऑप्शन होते हैं। कट करना, कॉपी करना, पेस्ट करना आदि, ये सारे के सारे ऑप्शन माउस की राइट बटन क्लिक करने पे शो होते हैं। फिर उसके बाद हमारा आता है drag and drop. Drag and drop mouse के लेफ्ट बटन के द्वारा होता है। इसमें माउस की सहायता से किसी भी फाइल, फोल्डर, डॉक्यूमेंट आदि को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है। यही प्रक्रिया ड्रैग एंड ड्रॉप कहलाती है। फिर उसके बाद आता है हमारा स्क्रॉलिंग। स्क्रॉलिंग क्या है? माउस में उपस्थित व्हील की मदद से स्क्रीन मॉनिटर से बड़े ऑब्जेक्ट आइटम को ऊपर नीचे करके देखने के लिए स्क्रॉलिंग का यूज किया जा सकता है और इसकी सहायता से लंबी फाइल के मैटर को ऊपर नीचे स्क्रॉल करके देखा जा सकता है। Internet ब्राउज़र में माउस के इस स्क्रॉल व्हील का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। जब हम किसी Internet के ब्राउज़र पे वर्क करते हैं, वहाँ पे हमें अगर ऊपर जाना होता है तो हम माउस की स्क्रॉल बटन जो होती है उसका यूज करते हैं। नीचे जाना होता है वहाँ पर भी हम माउस के स्क्रॉल बटन का यूज करते हैं। हम अगले वीडियो में देखेंगे प्रैक्टिकली कि माउस का उपयोग किस तरीके से करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले वीडियो में।